पलामू में तेज आंधी और बारिश की वज़े से मिट्टी का दिवार डहा जिसमें दपकर एक महला की मौध घटना पांकी थाना के नुरू पंचायत के भुण्या कुरह गाउं की है जहां दो पहर लगवक तेज आंधी के कारण जर्जव दिवार से गिरने से दपकर भुण्या कुरह गाउं निवासी मनोस सिंकी 35 वर्ष से पत्नी पीरन देवी की मौध हो गई घटना के संबंद में वृतिक के परिजनों ने बताया कि आंधी दूफान और बारिस के समय महला घर से बाहर गई थी और लोटते वक्त दिवार उस पर गिर गई जिसे दपकर उसकी मौध हो गई हाला कि घर के परिजनों को इसकी ततकाल जानकारे नहीं मिली चूकि महला अकेरी घर से बाहर निकली थी और कच्छे मिट्टी का दिवार के मलबे के नीचे दब गई थी तो घर वालों को जब उन्हें काफी खोज भीन की तब मलबे के सबीब साड़ी का पल्लू दिखाई दिया जिसके बाद मलबा हटा कर उसे निकाला गया हाला कि तुरल समुदाइक स्वास केंद्र ले जाया गया जहां चिकिस्व ने मृत घोसित कर दिया गया और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें जीन भारत अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले